Hello friends, welcome to my YouTube channel Devender Math classes. देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 6 देखेंगे। क्या कहता है, ये bag contains lemon flavoured candies only. एक बैग है, उसके अंदर कैसी कैंडीज हैं भाई, लेमन फ्लेवर्ड कैंडी हैं। Malini takes out one candy without looking into the bag. अब मलिनी क्या करती है, बिना बैग में देखे हुए क्या करती है, ये कैंडी को निकाल लेती है। ठीक है, व्हाट इज द Probability, हमने क्या बताना है, Probability बतानी है that she takes out, first दिया है एन ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी, कि वो ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी निकाले, इस बात की क्या Probability है। ठीक है, <clears throat> तो यहां पे देखें, देखो क्वेश्चन नंबर 1 का सॉल्यूशन देख रहे हैं हम। Probability की अगर बात करें तो Probability होती क्या है, Probability क्या होती है भाई, number of favourable outcome upon outcomes upon number of total possible outcome, यही होती है। ठीक है, देखें जब आप Probability का क्वेश्चन करते हैं तो आप फॉर्मूला जरूर लिखें भाई। ठीक है, आपने अगर कोई मिस्टेक कर दी है तो एटलीस्ट आपको फॉर्मूले का नंबर मिल जाए। अब यहां पे देखें तो फर्स्ट देख रहे हैं हम, हमें Probability बतानी है किसकी, ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी की। ठीक है, तो यहां पे ये जो ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी है जो हमने बतानी है वो किसका काम कर रही है, कि इवेंट का काम कर रही है, है ना। तो हम <clears throat> इवेंट से इसको डिनोट कर लेंगे, let E be the event, E be the event of getting, getting क्या, एन ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी। ठीक है भाई, ई क्या है, ई वो इवेंट है किसको गेट करने की, ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी को। तो Probability ऑफ ई चाहिए अपने को। ई का मतलब अब क्या हो गया कि ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी चाहिए। ठीक है, उसकी Probability, यही तो बताना है हमने, Probability कि उसने जो बाहर निकाली क्या ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी, उसकी क्या है। तो यहां पे देखें तो इसने क्वेश्चन में क्या दिया था अपने को, इस बैग में कैसी, अ, कैंडीज हैं भाई, लेमन फ्लेवर्ड हैं केवल, ओनली। अब लेमन फ्लेवर्ड कैंडी है, अब मलिनी उसको निकालती है, एक कैंडी को बिना देखे हुए निकालती है, चाहे वो देख के निकाले चाहे बिना देखे निकाले। जब उसमें लेमन फ्लेवर्ड कैंडी है तो ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी तो आएगी नहीं उसमें। इसका मतलब क्या हुआ, जो हमें फेवरेबल है वो तो कुछ भी नहीं है, जीरो है।
ठीक है, अपॉन में नीचे कुछ भी रहे, रहे चाहे पॉसिबल आउटकम, तो क्या रहेगा, जीरो ही रहेगा। ठीक है, तो Probability इसकी क्या हो गई भाई, इसकी क्या हो गई Probability, जीरो। ठीक है, आप ऐसी इवेंट को अगर लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं, ऐसी इवेंट क्या होती हैं, इम्पॉसिबल इवेंट्स। ठीक है, ये कैसी इवेंट है, इम्पॉसिबल इवेंट। देखिए अगर आपने मेरा इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखा है तो आप प्लीज वो देख लीजिए, आपको पूरे चैप्टर का कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा उससे। और मैंने सिक्स चैप्टर से मैं आपको कंटिन्यू करवा रहा हूं, और जैसे ही ये कंप्लीट होगा तो फिर हम करेंगे स्टार्ट जो बचे हुए चैप्टर हैं उनको। सिक्स चैप्टर आपका थ्योरम से रिलेटेड है, सिक्स सेवन एट नाइन टेन सब मैंने करवा रखे हैं, कंटिन्यू चल रहे हैं हम सिक्स चैप्टर से, आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके। अब यहाँ पे देखें तो इम्पॉसिबल इवेंट ये हो गई भाई, ठीक है, यही बताना था हमने। सेकंड की अगर बात करें, Probability बतानी थी हमने बता दी। कहता है a lemon flavoured candy, lemon flavoured candy हो, इस बात की क्या Probability है, तो इसको भी हम इवेंट से मान लेते हैं, let E be the event. अब ई इवेंट क्या मान रहे हैं हम, of getting an, getting an नहीं आएगा भाई, ये तो आपको भी पता है, एन कब यूज होता है, getting a lemon flavoured candy. ठीक है, तो Probability ऑफ ई की बात करें तो क्या होगा Probability ऑफ ई। अब लेमन फ्लेवर्ड कैंडी चाहिए अपने को, उसकी Probability बतानी है, और इस बैग में क्या थी, lemon flavoured, lemon flavoured candy ही थी, थी ना। तो आप चाहे आंख बंद करके निकालें जी खोल के निकालें, क्या निकलेगी, लेमन फ्लेवर्ड कैंडी ही निकलेगी। तो इसकी Probability क्या है भाई, पूरी पूरी वन है, श्योर इवेंट है ये तो आएगा ही आएगा। क्या है इसकी Probability, वन। ओके, ऐसे इवेंट को आप क्या बोल सकते हैं, आप लिखना चाहें तो आप लिख भी सकते हैं, ये कैसी इवेंट है, श्योर इवेंट, या इसको सर्टेन इवेंट भी बोलते हैं हम। ओके स्टूडेंट, ये है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए स्टूडेंट्स, अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे क्या कहता है। It is given that in a group of three students, एक ग्रुप है तीन स्टूडेंट्स का, उसमें Probability ऑफ टू स्टूडेंट्स, दो स्टूडेंट्स की Probability not having the same birthday is, कि उनका बर्थडे सेम नहीं होगा, ठीक है, not having the same birthday is क्या है, जीरो पॉइंट नाइन नाइन टू नहीं होने की है, ठीक है, कि उनका बर्थडे सेम नहीं होगा। तो कहता है Probability बताएं कि दोनों स्टूडेंट हैव सेम बर्थडे, दोनों स्टूडेंट का बर्थडे क्या हो, सेम हो, ठीक है। तो अब यहां पे देखें तो हमें किसकी वैल्यू गिवन है, Probability, सॉल्यूशन देख रहे हैं हम। तो अगर ई इवेंट से हम बर्थडे को डिनोट करते हैं, ठीक है, तो यहां पे पीई नोट की वैल्यू अपने पास क्या है भाई, 0.992, ठीक है। स्टूडेंट का सेम बर्थडे नहीं होने की Probability ई नोट लिख लिया हमने। अब हमने क्या बताना है, Probability बतानी है कि दोनों स्टूडेंट्स का बर्थडे क्या हो, सेम हो। इट मींस पीई की वैल्यू हमने फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो हमें पता है कि पीई नोट प्लस होने की और नहीं होने की Probability कितनी होती है, 1। क्लियर। अपने पास किसकी है, बर्थडे सेम नहीं होने की है, तो ये वैल्यू हम यहाँ पे रख दें 0.992 plus PE is equal to 1। तो पीई इज इक्वल टू क्या आ जाएगा भाई, 1 माइनस 0.992 जब करेंगे तो ये आ जाएगा 0.008 आ जाएगा भाई। कितना आ जाएगा, 008। देखो कैसे आ जाएगा, 1 के बाद कुछ भी नहीं तो डेसिमल लगा के 0 लगा लेंगे आप, और डेसिमल के नीचे डेसिमल रखें आप और आप सब्ट्रैक्ट कर दें तो देखो यहाँ से कैरी लेंगे, यहाँ 10 बन जाएगा, यहाँ 8 आएगा, फिर यहाँ 9, 9 में से 9 0, फिर यहाँ 9, 9 में से 0, और ये तो ले ही चुके हैं तो 0, तो कितना आएगा 0.008। किसकी ये आ गई Probability कि उनका बर्थडे क्या रहेगा, दोनों स्टूडेंट्स का सेम रहेगा। ओके स्टूडेंट्स, ये है आपका क्वेश्चन नंबर 7। देखिए स्टूडेंट्स, अब क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं हम, इसका क्या कहता है, a bag contains 3 red balls. एक बैग है भाई, ठीक है, सॉल्यूशन देख रहे हैं हम। एक बैग है आपके पास, ठीक है, इसके अंदर क्या है, 3 रेड बॉल्स हैं और 5 ब्लैक बॉल्स, ठीक है। कहता है ये ball is drawn at random from the bag, एक बॉल रैंडमली बैग से निकाल ली, ठीक है। अब कहता है कि Probability बताएं आप, what is the probability that the ball drawn is red, उसकी Probability बताएं कि बॉल क्या आए भाई, रेड आए, ठीक है। तो फर्स्ट देख, इसका फर्स्ट देखें, देखो सबसे पहले आप कोई भी क्वेश्चन करते हैं उससे पहले आप Probability का फॉर्मूला जरूर लिख लें भाई, एक बार जरूर लिख देंगे आप Probability का फॉर्मूला। Probability क्या होती है, number of favourable outcome upon outcomes upon number of total possible outcome, ठीक है, जितने उसमें हो सकते हैं। अब यहां पे देखें तो रेड बॉल आने की Probability बतानी है और रेड बॉल नहीं आने की बतानी है, तो हम इवेंट मान लेते हैं, ये क्या है, एक इवेंट है, ठीक है। Let E be the event, E be the event of getting, of getting a red ball, ठीक है। रेड बॉल आने की इवेंट क्या मान ली हमने, ई से डिनोट कर लिया इसको। अब आप Probability ऑफ ई बता रहे हैं, ई बता रहे हैं मतलब रेड बॉल आने की Probability आप बता रहे हैं, पी मींस Probability बता रहे हैं, ई आपने लिख लिया कि रेड बॉल आने की है, इज इक्वल टू। अब यहां पे देखें कितनी बॉल है अपने पास, रेड बॉल की बात कर रहे हैं तो फेवरेबल आउटकम 3 है, रेड बॉल 3 है, 3 लिखेंगे, number of favourable outcome upon number of total possible outcome कितने हो सकते थे, 3 प्लस 5 8 हो सकते थे। तो आप ये इसको करने से पहले आप ये भी लिख लें, number of, number of favourable outcome, favourable outcomes is equal to 3 है भाई आपके, क्लियर। और number of total possible outcome, total possible outcome, possible क्या क्या हो सकता है भाई, पॉसिबल में तो सभी बॉल आएंगी भाई, रेड भी आएगी और ब्लैक भी आएगी। पॉसिबल आउटकम कितने हो गए, 8, क्लियर है। हमने बतानी है Probability ऑफ ई यानी कि रेड बॉल होने की, तो favourable outcome upon total possible outcome कितने, 8। ये हो गई रेड बॉल आने की Probability, क्लियर है। अब देखें, अब इसका सेकंड देखें, ये फर्स्ट पार्ट था, अब इसका सेकंड पार्ट देख रहे हैं हम। कहता है कि नॉट रेड, रेड नहीं आई, इसकी क्या Probability है। तो Probability नॉट रेड का मतलब ई नोट कर दें हम इसको, भाई ई से आपने किसको डिनोट किया है, रेड बॉल आने को डिनोट किया है, तो ई नोट कर देंगे तो इसका मतलब ये स्वाभाविक है कि ये नहीं आने की है। तो पी ई नोट क्या होता है भाई, 1 माइनस पी ई होता है, हमने फॉर्मूला बताया है आपको, P E naught plus P E equal to क्या होता है, 1। अब आपके पास पी ई की वैल्यू आप फाइंड आउट कर चुके, तो आप इसमें रख देंगे 1 माइनस थ्री बाई एट, तो यहां से 8 एलसीएम आ जाएगा, तो यहाँ 8 आएगा, यहाँ 3 कितना आ गया, फाइव बाई एट। किसकी Probability आ गई, रेड बॉल नहीं होने की। आप इसको डायरेक्ट भी लिख सकते थे, देखो रेड बॉल नहीं होने की है, इसका मतलब रेड तो है नहीं, तो फेवरेबल आउटकम क्या ब्लैक में से आएगा भाई, तो 5 है फेवरेबल और टोटल कितनी है, 8 है, तो फाइव बाई एट आप डायरेक्ट भी लिख सकते थे। ये था स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर आपका 8। देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 9 देखेंगे अब इसका हम। कहता है बॉक्स कंटेन 5 रेड मार्बल्स, एक बॉक्स है भाई अपने पास, उसके अंदर क्या क्या है, 5 रेड मार्बल्स हैं, क्या है, red marbles, 8 white marbles हैं, white marbles, और फोर ग्रीन मार्बल्स हैं भाई, फोर ग्रीन मार्बल्स आप लिख लेंगे, ठीक है। अब यहां पे देखें तो कहता है one marble is taken out of the box at random, एक मार्बल को रैंडमली बॉक्स में से निकाल लिया गया भाई, रैंडमली। कहता है कि व्हाट इज द Probability, अब देख के नहीं निकाला है, कभी सोचे कि देख के निकाल रहे हैं, रैंडमली कोई भी निकाल लिया हमने। कहता है कि Probability बताएं कि marble taken out will be red, जो मार्बल निकली जो आई वो लाल रंग की है, इस बात की क्या Probability होगी, ठीक है। तो यहां पे देखें भाई, हमने रेड सॉल्यूशन देख रहे हैं हम, तो आप कोई भी क्वेश्चन करें तो उससे पहले आप क्या कर लेंगे, फॉर्मूला लिख लेंगे, पी लिख के Probability, pro P R O B लिख ले, बस इत-, इतना काफी है। Probability क्या होता है, number of favourable outcome, favourable outcomes upon number of total possible outcome, ठीक है भाई। अब यहां पे देखें तो देखो रेड मार्बल जो है वो आने की Probability हमने बतानी है, तो एक ये इवेंट है, इसको ई से हम डिनोट कर लेते हैं, आप किसी से भी डिनोट कर लें। अ, फर्स्ट देख रहे हैं हम फिलहाल, तो फर्स्ट लिख लेंगे, let E be the event, be the event of getting, getting क्या भाई, रेड मार्बल, ठीक है। ये क्या इवेंट है, रेड मार्बल आने की इवेंट है, क्लियर। अब हम Probability of E find out करेंगे, यानी कि रेड मार्बल आने की Probability हम बताएंगे। तो उसके लिए देखिए फेवरेबल आउटकम की अगर बात करें, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम, भाई फेवरेबल आउटकम चाहिएंगे ना आपको, फेवरेबल आउटकम रेड मार्बल के लिए देखें तो फेवरेबल रेड मार्बल कितनी है, फाइव है, तो इज इक्वल टू फाइव हो गए भाई फेवरेबल, क्लियर। और number of total possible, number of total possible outcome की अगर आप बात करते हैं तो टोटल तो कितने हैं, सबको ऐड कर देंगे, फाइव प्लस एट प्लस फोर कितना हो गया, सेवनटीन, क्लियर। टोटल पॉसिबल तो इतने हो सकते थे ना भाई। अब यहां पे बात कर रहे हैं हम रेड मार्बल आने की। इवेंट हमने मान रखी है ई से, तो Probability of E, red marble आने की Probability बता रहे हैं हम, ठीक है, इज इक्वल टू, तो नंबर ऑफ फेवरे Probability क्या होती है, favourable outcome upon total possible outcome. Favourable कितने हैं, 5 अपॉन टोटल पॉसिबल कितने हैं, 17, तो इसकी Probability क्या हो गई, 5/17। क्लियर है। देखिए आपकी जो Probability आ रही है वो 0 से 1 के बीच में या 0 और 1 यही आ रही है, इसके अलावा नहीं आ रही है। अगर आपकी इनसे 0 से छोटी या 1 से बड़ी आती है, इसका मतलब आपने गलत किया है, ठीक है, ये हो गई। अब सेकंड को देखें हम, सेकंड क्या कहता है, सेकंड कहता है कि व्हाइट बॉल आने की Probability बतानी है हमने, किसकी बतानी है, व्हाइट बॉल आने की। तो इसको भी हम एक इवेंट से डिनोट कर लेंगे, लेट। अब आपने इसको ई नाम ले लिया है तो आप, अ, इसको किसी भी, उम, से भी डिनोट कर लेंगे, भले ई से डिनोट कर लें क्योंकि ये एक अलग पार्ट है इसका, ठीक है। चलो एफ से डिनोट कर लेते हैं हम, कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से। F be the event, be the event of getting, getting क्या है भाई, व्हाइट मार्बल, व्हाइट मार्बल। अब यहां पे देखें तो व्हाइट मार्बल को हमने एफ से डिनोट किया है, ठीक है। तो Probability ऑफ एफ बताएंगे आप, तो number of favourable, number of favourable outcome की बात करें आप, फेवरेबल आउटकम्स इसके कितने हैं, व्हाइट मार्बल कितनी है इसमें, 8, तो फेवरेबल आउटकम कितने हो गए, 8। और number of total possible outcome कितने हैं भाई आपके पास, टोटल पॉसिबल, पॉसिबल आउटकम है आपके पास कितने, 17। भाई टोटल तो वही है ना, क्वेश्चन तो वही चल रहा है, टोटल बोल तो टोटल यही है। अब हमें बताना है Probability ऑफ एफ, एफ का मतलब क्या, व्हाइट मार्बल आने की Probability हम बता रहे हैं, ठीक है। तो नंबर ऑफ फेवरेबल कितने हैं, 8, टोटल पॉसिबल कितने हैं, 17, तो Probability क्या हो गई, 8/17। ओके, अब हमें थर्ड क्या बताना है भाई, थर्ड में है ग्रीन नहीं आने की Probability आपने बतानी है। तो देखो मैं यहां कर रहा हूं क्वेश्चन को, थर्ड पार्ट देख रहे हैं हम इसका, ग्रीन नहीं आने की है, ठीक है। तो आप इसको भी इवेंट से डिनोट कर लें, लेट ई एफ आपने मान लिया, जी मान लें, कोई दिक्कत नहीं है। G be the event, be the event of getting getting green marble, green marble आने की मान रहे हैं हम। इसने किस क्या पूछा है अपने से, ग्रीन मार्बल नहीं आने की Probability बतानी है। तो जी से हम इसको इवेंट को डिनोट कर रहे हैं ग्रीन मार्बल आने को, तो नहीं आने को हम जी नोट से डिनोट कर लेंगे। ठीक है भाई, आपने क्या करना है, जी से आने की मान लेना है। फाइनली आपको क्या बताना है, यहाँ पे जी नोट की वैल्यू बतानी है आपने तो। ठीक है, तो यहाँ पे अगर बात करें हम नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम, देखो सबसे पहले हम निकाल रहे हैं आने की, तो नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम कितने हैं आपके पास, number of favourable outcome, favourable outcome आप लिख लेंगे भाई इसको यहाँ पे फेवरेबल आउटकम। अभी हम बात कर रहे हैं किसकी, ग्रीन बॉल आने की। ठीक है भाई, और अगर आप डायरेक्ट करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं डायरेक्ट कर देता हूं, चलो कोई बात नहीं है, आप डायरेक्ट कर लें। देखो हमें क्या चाहिए, जी Probability ऑफ जी नोट चाहिए, है ना, जी नोट क्लियर है। जी नोट का मतलब नहीं आने की आप बता रहे हैं, ठीक है। अब नहीं आने की बता रहे हैं तो नहीं कब नहीं आएगा, ग्रीन कब नहीं आएगा, इसका मतलब भाई या तो रेड आई या व्हाइट आई। तो फेवरेबल आउटकम कितने हुए नहीं आने के लिए, नहीं आने के लिए हुए eight plus five, eight plus five, ठीक है, थर्टीन अपॉन, और टोटल पॉसिबल कितने हैं सेवनटीन। क्लियर है भाई, आया समझ आपको। यहाँ पे हमने क्या बताया है, हम, हमने इवेंट मान ली है जी क्या, ग्रीन मार्बल आने की, और हमें बताना क्या है, नहीं आने की Probability बतानी है हमने। नहीं आने की बतानी है तो पी जी नोट बताना है, इज इक्वल टू नहीं आने की, ग्रीन नहीं आना चाहिए मतलब व्हाइट और रेड में से आई, तो व्हाइट और रेड में से आएगा यही फेवरेबल होगा, तो फाइव प्लस एट कितना हो गया thirteen upon total seventeen. Okay student, ये है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन, आप नोट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब इसका क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे, क्या कहता है। <clears throat> A piggy bank contains hundred fifty paise coin, fifty one rupee coin, twenty two rupee coin and ten five rupee coin. एक पिगी बैंक का मतलब होता है भाई गुल्लक, ठीक है, उसमें सिक्के डल रहे हैं, सौ सिक्के हैं पचास पैसे के और पचास हैं एक रुपए के सिक्के, ट्वेंटी बीस हैं दो रुपए के सिक्के और दस क्या है पांच रुपए के सिक्के हैं उस गुल्लक के अंदर। कहता है आगे, कहता है if it is equally likely that one of the coin will fall out when the bank is turn upside down. जब उस गुल्लक को ऊपर नीचे किया जाता है तो क्या होता है, कोई भी कॉइन उससे गिरने का जो निकलता है वो क्या है, इक्वली लाइकली है, मतलब कोई भी आ सकता है, ठीक है भाई, कोई भी आ सकता है और उनकी Probability जो फेवरेबल आउटकम है वो सेम है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भाई जब आप उसको ऊपर नीचे करें तो वन और वन रुपए के ये आ रहे हैं, सबकी क्या है, बराबर है। यहाँ पे देखें तो कहता है what is the probability that the coin will be a fifty paise coin. हमने बताना है फिफ्टी पैसे का कॉइन जो है वो आए उसकी Probability क्या है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखें हमने जो ये दे रखे हैं हंड्रेड फिफ्टी पैसे कॉइन है, ये सैंपल हमने बना लेना है भाई। हंड्रेड कॉइन कितने हैं, हंड्रेड कॉइन जो है वो किसके हैं, फिफ्टी पैसे के हैं। फिफ्टी कॉइन जो है इसने लिखा है फिफ्टी कॉइन वन रुपी के हैं, ट्वेंटी कॉइन जो है वो दो दो रुपए के हैं और टेन कॉइन क्या है, पांच रुपए के हैं। क्लियर है। अब यहाँ पे देखें तो हमने Probability बतानी है फिफ्टी पैसे कॉइन की, तो आपने क्या कर लेना है, इन कॉइन्स को, टोटल कॉइन्स को हम लिख लेते हैं, क्योंकि हमें जब Probability बताएंगे तो नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम और number of total possible outcome चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इनको ऐड कर लेंगे तो कितना हो गया भाई ये वन फिफ्टी और कितना आ जाएगा वन एट्टी कॉइन्स। टोटल कितने कॉइन हो गए ये वन एट्टी। ये आपने करना है, ठीक है, क्वेश्चन में ये लिखना है भाई आपको सैंपल, ठीक है। अब आगे देखिए यहाँ पे फर्स्ट देख रहे हैं हम, फर्स्ट का सॉल्यूशन। तो हमें क्या चाहिए, पचास पैसे का सिक्का चाहिए, उसकी Probability. तो हम इवेंट ई से डिनोट कर लेते हैं, let E be the event, E be the event of getting, getting a fifty paise coin, ठीक है। पचास पैसे का सिक्का है, उसको गेट करने की इवेंट को हमने ई से डिनोट कर लिया। अब Probability बतानी है, Probability की बात करें, Probability ऑफ ई, ई की बात करें, आपने फॉर्मूला लिख देना है, मैं बार बार वही बात बता रहा हूं, क्वेश्चन में एक बार आपको फॉर्मूला जरूर लिखना है। Number of possible out, sorry, number of favourable outcome upon number of total possible outcome. यहां पे देखिए पीई, ई क्या है, गेटिंग फिफ्टी पैसे कॉइन। अब फिफ्टी पैसे कॉइन जो है वो कितने सिक्के हैं उसके, बात सिक्कों से हो रही है तो हंड्रेड सिक्के हैं भाई, तो आप हंड्रेड फेवरेबल हंड्रेड ऊपर लिखेंगे अपॉन टोटल फेवरेबल कितने हैं वन एट्टी, तो हंड्रेड बाई वन एट्टी, इसको कटता है उतना काट लेंगे, अब टू से कट जाएगा, दो पंजे दस और दो से नौ पे, तो कितने आ गई फाइव बाई नाइन Probability, ठीक है। अब आपने बताना है will not be a five rupee coin, कि पांच रुपए का सिक्का नहीं होना चाहिए, इस बात की Probability बताएं, ठीक है। तो आप सेकंड कर रहे हैं, देखो तो इवेंट को मान लेते हैं हम, लेट, लेट आपने ई इसमें माना है, चलो एफ मान लेते हैं, F be the event, event of getting, देखो ये आप पे डिपेंड है कि आप कैसे इसको मानते हैं, ठीक है। अब यहां पे मैं बात कर रहा हूं F be the event of getting, आप गेटिंग फाइव रुपए कॉइन, रुपए फाइव रुपए कॉइन कि पांच रुपए का जो सिक्का है वो आए, उसकी Probability हम इस, उसको एफ इवेंट से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। और हम Probability किसकी निकालेंगे, नहीं आने की, पांच रुपए का सिक्का नहीं आए उसकी निकालेंगे। तो आपने क्या करना है, simply probability of F note कर लेना है भाई। इसको क्या कर लेंगे, एफ नोट, क्योंकि एफ किससे डिनोट किया है मैंने, पांच रुपए का सिक्का आए, इवेंट क्या मानी है, पांच रुपए का सिक्का आए, ठीक है। अगर आप एफ को पांच रुपए का सिक्का नहीं आए ये मानते हैं तो फिर यहां एफ ही लिख लेंगे, ठीक है। मैंने डिनोट किया है आए, तो अब नहीं आने की बता रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन क्या है अपना, नहीं आना चाहिए पांच रुपए का सिक्का। तो probability of F naught is equal to, अब पांच रुपए का सिक्का नहीं आए इसका मतलब और कोई भी आए, ठीक है, और कोई सा कोई भी आ सकता है फेवरेबल आउटकम, और कोई भी आ जाना चाहिए। तो पांच रुपए के सिक्के कितने थे, टेन, तो ये जो सिक्के हैं हंड्रेड फिफ्टी, हंड्रेड फिफ्टी और ट्वेंटी, वन सेवेंटी, तो वन सेवेंटी क्या हो गए इसके, फेवरेबल हो गए भाई, पांच रुपए का सिक्का नहीं आ रहा ना इसमें फेवरेबल में। अपॉन यहां पे बात करें किसकी, टोटल पॉसिबल की, वो कितने हैं वन एट्टी, तो जीरो से जीरो कट गया, कितने आ गई Probability सेवनटीन बाई एटीन। तो पांच रुपए का सिक्का नहीं होगा इस बात की Probability कितनी है, सेवनटीन बाई एटीन। आप लिख भी देंगे therefore, therefore probability, probability that the coin, that the coin will not be a five rupee coin is equal to कितनी आई भाई, सेवनटीन बाई एटीन। क्लियर है? इस प्रकार आप इस क्वेश्चन को कर लेंगे। ये था आपका क्वेश्चन नंबर टेन। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप सब्सक्राइब करें और शेयर करें।